हेलो फ्रीन दूस्तों स्वांगे तब कमाईजियल पाप के फीवरी सीरियल इमली में चल रहा है हाइप उल्टिस रामा और मालीनी जेल की सजा काटने वाली है और शो में देखने को मिलेगा लीप जिहां दोस्तों शो में आ गया है बहुत ही धमागेदा ट्वेस जहां पर अ इमली और आदिती को एक होने से कोई नहीं रोग सकता क्योंकि मालीनी को सजा तो होके ही रहेगी और तीन साल की सजा कोट सुना देगा उसके बाद देखने को मिलेगा हमें मालीनी का नया आवतार जिया दोस्तों शो में बहुत ही धमागे दान ट्वेस आने वाला है और अम जैसे ही सच सामित हो जाएगा कि इमली और आदिती के साथ में मालीनी ने जान बुचकर ये सब कुछ गलत किया है तो उसके बाद उसे सजा तो होगी और प्रेगनेंसी का ड्रामा भी खत्म हो जाएगा क्योंकि कोई प्रेगनेंसी नहीं है और ये भी इमली गोट में साबि नी तुम अनु की बातों में आकर अपने जिंदगी बरबाद कर लोगी और देव अब यहां समझाते हुए काफी नजरा अब आईगा लेकिन अब उससे कोई फाइदा नहीं होने वाला है और अनु बुरी तरह से रोते नजर आने वाली है और माली ने भी जैसे ही यह सचा कि माली ने को जेल जाते वक्त अनु से उसका आमना सामना यानी अपनी मा के रोते हुए देखकर अब माली ने उसी पर भड़क उठेगी और कह देगी कि अब तो आपको शान्ती मिल गई होगी ना और अब देखो आपकी कहे हुए अनुसार अगर मैं पापा की बातों पर तो शायद मुझे ये दिन नहीं देखना पड़ता लेकिन आपके जो घटिया करेगा उसके साथ पर घटिया है उसका अंजाम होगा और माली नी बोरी तरफ से अनु पर भड़कते नजर आने वाली है क्योंकि सजा के बाद उसका दिमाग घुम जाने वाला है लेकिन माली इतनी आसानी से सुदरने नहीं वाली और यहाँ पर अनु से तो बीड़ेगी यहाँ तक कि अपनी माँ को ही जोड़दार थपड़ मार देने वाली है जिया दोस्तों शो में बहुती धमा के दांट विस आने वाला है जहाँपर माली नी को गुस्से में अनु को ही तो देखना इंट्रेसिंग होने वाला है क्योंकि लीप के बाद माली नी अब फिर से आदित्य और इमली के जिंदगी में उनसे बदला लेने के लिए एंट्री करेगी तो देखना इंट्रेसिंग होने वाला है दोस्तों की आगे अब माली नी क्या क्या ड्रामा करती है